तो आज शुकरवार याने फ्राइडे परतेक शुकरवार को आप हमारी साथ जूड़ जाते हो तीन बचकर 30 मिनट पे जहां अलग-अलग डाइमेंशन से अलग-अलग चिप्टर से सवा लेकर आते हैं और आज तो आपने देखा योगा थम्निल में कई सारे चिप्टर को इंक्लूड किया है मैंने और आप देखना वो चिप्टर आपको बहुत फाइदमन्त होगा आने वाले समय में आने वाले अभी अब देखो कि क्या क्या टॉपिक हमने सेलेक्ट किये हैं तो पुरुषकार और अवाध है संगठार और संस्थान है मुख्षाले की बात करें राज जिविधार मंदर और गवर्नर है खेल असपरदा है और वैज्जानिक नाम आज एक्जाम हुआ रेलवे का सारे पा सामना लैसी से गुड़ अप्रनून गुड़ अप्रनून माई डियर गुड़ अप्रनून पवन अमीत अंसु पार्थ नसीम मंजू और भाई कौन जूर्ट के हमारे साथ आचल पवन कृष्णा दीपू देख लो दीपू जो मैंने पढ़ाया है क्या सवाल आये हैं या कि आज आप लोग में से किसी का एक्जाम था क्या हां मेरा है ना मेरा एक्जाम है कल कि है ना चलो शुरुआत करें तो यह कुछ चुनिंदा टॉपिक है जो बहुत थाइलेमंद होगा आपको आने वाले पेपर में एक आइडिया लगेगा ठीक है चलिए अब देखो यह बैस तुछ चल रहा है बच्चे नौ जुलाई से इस्टैक जिके और यह जवरदस्ट 28 जुलाई से एक नया बैस शुरू हो रहा है 28 जुलाई से एक नया बैस तुरू हो रहा है किसवे अनगाड़ी पे यह वाली पेक्ट इससी डीडी कॉंस्टेबल 2020 कि इन में से कितरे सारे सब्जेक्ट हैं ठीके जीए हिंदी रिजिनिंग मैप्स और यह क्लास की लिंक आप जाहो तो आप देख सकते हो पूरा बकाइदा आपको लिंक दिख जाए पूरा क्लास का से दूल दे जाएगा आपका ठीक है अच्छा एंटी पीसी की ओके मैम सर एससे जिदे सिगनेचर महस नीचे मार्चिन डाला है कैपिटल क्या प्रॉब्लम आएगा फ्लीज मैस को प्रॉब्लम नहीं आएगा आराम से रखिए और मिक्स चेप्टर की बात कर आपको पता है कि अर्रवी एंटी पीसी में मैं पढ़ा रहा हूं बिल्कुल प्लस पे नौ बज कर पांच मिनट पे नाइन फाइव एंट पे और संडे यानि परस्टो कॉंबिट का डेज है तो अपने आपको इंडॉल जरूर करिएगा कोट डाल देजेगा बीए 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 वन जी ओ और कोट डाल के अपने आपको इंडॉल कर लीना और टेस्ट का मार्ट जरूर बताना सेर करना हमें अनकाडमिश सब्स्रिप्शन के लिए आप हमारे साथ जोइन कर सकते हैं रिफल को बाबटेल लगाते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं प्राइज अवार्ड की प्राइज सब्सक्राइब कर लिए अधिक अगर्ण पुरुषकार के बात सब्सक्राइब किसने अधिकताम पूरुषकार चीते हैं लिज्चो लेडी गागा बिली एली स्थानिया टक्कर सवाल नमर एक बताएज क्या होगा गुड़ आप्टर नून अभूल तो, किसने जीन था बिली इलीस ने अरे बिली की जैसे आके थी इज दिखाया था पडाया था आपको अन अकाड़िनदफी पे वार्शिक ग्रामि पुरुषकार के बासलटों सम्सक्रण में बिली इलीस कौरे एक अमरीकी गायक और गितकार है नीक्स्त जो आसकर आवार्ड भी बोलते हैं से तरुसेश्ट अभिणेता का दूजर बीच का आसकर कुर्सकार किस नहीं जीता एडम ड्राइवर जुनाथन प्रिस जोकिन फिनिक्स एंटोनियो बंडारेश तवाल नंबर दो करें जलनी वच्छे तो अभी आप देखोंगे नाइन्टी सेकेंड जो आसकार अवार्ड है किसे मिला था जौकिन फिनिक्स को मिला था किसे मिला था जौकिन फिनिक्स तो भारत्रत्न कौन भारत्रत्न पाने वाले नहीं है विनोबा भावे आसा भोशले लालबाद उस्वास्तरी डॉट्वरे साधा क्रिश्टन सवाल नमर तीन जल्दी देखो आसा भुसले उन्यसों 30 में इनने मिलता है भारत्रत्न इन्हें उन्यसों 52 गी कि सामने तो भारत्रत्तर पाने वाले विनोबाव ने प्रुषकार पाने वाले पहले भारती मदर ट्रेसा हरो और गोविन टाइगूर तीवी रमन रवीना टाइगूर सवाल नमर चाट जल्दी प्रुषकार पाने वाले पहले भारती की बाद के रवीना टाइगूर यह पहले एसियन है इसके लिए तो कि पूर्ट यह अनि इस तरह से के लिए इसके लिए अजै गिता अंजली मदर ट्रेसा को उनिस्ट न्यास्ति में मिलता है और उन्हे सवस्ते में भारत था था, था ना, ठीक है, उन्हें सवर्षत्रट में अर्थ सास्तर क्राइब नोगील पुनुषकार का सापना की गयी ठील लेकिन पहली बार कब संबानत किया गया, जल्दी और आपको बताना है कि परतेक दस में कितने सवाल आप सही करते हो सीवी रमन 1930 गौरव परजापती बहुत बढ़िया सुन्दर अती सुन्दर अती सुन्दर तो क्या होगा जवाब इसका उन्यसोनहत्तर नी 969 इंटेंट नाम बताना नमस्कार अमरीत कुमार नमस्कार नमस्कार 969 बहुत आप ज़र बताओ तो 969 के अगर मैं बात करूं तो किसे मिला था कौन था रहत नारफ फुरिशτα गया अप सर क्या किसी को सांति का भी भारत में मिला हैं मिले न मिला नहीं मदटर सा पत्रशिक बिल्की नेक्स तो आर्थिक विज्यान में पहला पुरुषकार 770 तरने रगनार फ्रेष्ट और जॉन तिनबर्गेन अग्या था आर्थिक विज्याने पुरुषकार जिनफ वाले पहले पहले भारत के बहिला अभिनेतरी इसमिता पाटे नर्गिजद मिना कुमारी बदुबाला सवाल नम अच्छा है विल्कुल कमेंटस हो रहा भई रंजन कुमार भले मैं इना दिख रहा हूं नर्गिश पहली पमण उसरे पुरुषकार पारने वाली पहले अभिनेतर नर्गिश अचा राज सभामें जाने वाली ए राज सभा में तूने जाने वाली या नामी पहले अभिनित्री राजसभा में चुने जाने वाली या नामित पहले अभिनित्री कौन है अगर नर्गिश्दत होगा संजयरत के मम्मी सुनलत की वाइफ तो थम दिखाने जरूर बिल्गूल सर्थ आखिशंसर पर्दिश्द तर्प में अगर अगर में से पुर्षकार पाने वाले पहले भार्थियके वान ने पढ़ाय सहवाल निम्र साथ कि यह अच्छा था तो बच्चे मैक्सी से पुरुषकार पाने वाले पहले भारते कौन थे बीनोव भावे अभी तू बताया हानड़ंन थे आफ करें तू पैंड़के चाहिए सब्सक्राइब ना डाइबरा में अगारा है पुर्षकार मिला है जो पहली IPS रही है पॉस्ट IPS तो 1958 में भावे सामुदाइक किसे लिए मिला यह यागशना तो सामुदाइक नेत्रत के लिए आपको याद होगा 1951 में यह लैंड गिप्ट मुविंट जिस आप भुदान आंदुलन के जनक प्रनेता कौन है विनोभावे और 1983 में मर्नोप्रांत भारत रत्न से समानित किया गया जरसा कमेंट बाक्स को बताना कि मर्नोप्रांत भारत रत्न स सम्मानित पहले व्यक्ति कौन है चल्दी कमेंट बॉक्स में कौन सा साहित कि छेत्रम भारत के सरवुत सम्मान व्यास सम्मान कालेदा सम्मान ग्यांपिट पूरुषकार तरस्वती सम्मान सवाल नमबर 8 केजरेवाल जी 2006 में बहुत बनिया पाल बॉअए लाल बाहदु सास्तरी लाल बाहदु सास्तरी बहुत बनिया नांडे 66 में पहले मर्नोप्रांत तो भास्ताइप के छेत्रम में भारत के सरवुत सम्मान ग्यांपिट पूरुषकार और आपको याद होगा ग्यांपिट पूरुष मल्याने पहले के ला पहले मल्याली इस वर बताःडा कि अंतिम रूप्रुषकार सा समाने ब्रक्ति कौन है कि इनकी मिर्थी हुए हाल में खेंग उन्हें सब्सक्राइप और आसा पुर्णादेवि पहली महिला आसा पुर्णादेवि पहली महिला याद रखना तो जांट्रेट के लिए उत्र के लिए उत्रान हे तू परदान किया जाता है, यह न? अकितम नम्बुदरी, जो वो भी केरल के हैं, वो भी केरल के हैं, उनको भी मल्यालम में मिला नम्बुदरी, जिनकी अवी डेथ हो गई है ना यादखना बिल्कुल ने तो परक्ष्यात मल्यानन कभी अक्टितम को मल्यानन भासा और कावे में उनके उतनी चोग्धान के लिए 95 यानक्वर प्रुसकार के लिए चुना गया है ना यादखना अब यह देखो 1991 में परदान किया जाता है कि सके दौरा के के विलगाफ हौंडिशन दौरा 2019 में ब्यास तम्मान किसको मिला कागज की नाव किने नासिरा सर्मा और भारत के प्राचेन भासा परिवार दौक्टर रामिलास सर्मा को पहली बार ब्यास समान से समान किया गया था ठीक है आगे देखो जी नेक्स्ट ऑसकर आवार 26 भार जीता गया किसके दवारा चार्ली चैपिन अल्फ्रेड हिचकॉक वाज्ट डिजनी कुरो सावा सवाल नमर नाहीं सबके कमेंट्स सुलो आने बिल्कुल तो आप देखोगे 26 भार किसको मिला वाल्ट डिजनी को ऑसकार आवार 26 भार जीता गया वाल्ट डिजनी के दवारा तो वाल्ट डिजनी उन्हें सो एक सियासत ने कुल 26 अकैडमी अवार्ड जीते हैं और 49 भार नमांकन हुआ है यह तो बिल्कुल रेकॉर्ड रख बना दिया विल्कुल रेकॉर्ड बना दिया ना निक्स वच्चे वाल्ट डिजनी क्या वच्चे तो वाल्ट डिजनी एक ति अमेरिकी मोशन पिक्चर और टेलिविजन निर्माता और सोमैन थे जो काट्टु सब्सक्राइब किस फिल्म ने बेस्ट पिक्चर के लिए 2020 का ऑस्कार अवार्ट चीता है जोकर पैरसाइट जो जो राइबिट फोर्ड वर्सेस पिरारी सवाल नमर्दस लिलाधर नासिरा सरमा 2020 2020 तरवत पगारे आईए सही है बता बच्चे क्या होगा तो बान्मेवे एक अवार्ट की बात करें पैरसाइट चाहिए पैरसाइट है या तक ना न मिर्पुल अब बताओ दस वाल जो था और वडशकी सफिक हिए लमाम कितनेगा है जसकी्टिशन और इससे रोट Babe तस सवाल मं आपने कितने सभी किये दसपारों कितने हैं जरह पताना ने खरके क्वर्ट तश घतकवार्ट्र सब नावाड अभी मैंने पढ़ाया आज 130 PMP देड़र वेज़े वाली क्लास में दस में दस क्या बात है सुन्दर पवन स्वीटी सौरव अमीत क्या बात है अती सुन्दर नावाड का मुख्याले की बात करें तो मुंबई 12 जुलाई 1982 के उसके स्थापना के गई थी था न ने की बात करें छेत्रे ग्रामन बैंकों को सारुजुरिक जमा द्वारा स्वासन दिया जाता है नावाड द्वारा भारते जीवन विमा द्वारा या फिर द्वारा अभी आज के एक्जाम में आर्वियाई के स्थापना पूछा है तो चेत्रे ग्रामन बैंकों को जो सारुजुरिक जमा करता वो अस्वासन दिया जाता है डी आई स्थापना के गई ती घाबे पर्थमा बैंक पहला आर्रवी था जिसका है मुरादबाद पीतल नंगरी मुरादबाद पीतल नंगरी या दखना बिल्कुल ठीक है नेक्स्ट समीति सिफारिसों के तहत 2013 में शेत्रे ग्रामन बैंकों का समामिलन कहा हुआ था व्यास समीति ब तो अगर मैं बात कुरूं समीति सिफारिस की समीति व्यास समीति के सिफारिस पर 2013 में शेत्रे ग्रामन बैंकों के समामेलन हुआ मतलब ग्रामन बैंकों को मिलाया गया जो चोटे चोटे ग्रामन बैंक तो उसको मर्ज किया गया जैसे अब यह मोधी गवर्मेंट में आप द तो ट्राइब की बात करें इसके स्थापना कब की गई 1997 में जब किया कर यहां स्थापना निश्वाटास्थी में लेकिन इस तो वह इधारी दर्चा मिला है 1902 में ठीक है तो ट्राइब का काम क्या है टेलिकॉम रेगुलेटर ऑस्टरिटी है जितने भी आप देखतो टेलिफोन से जूड़े भी जो भी रूल रेगुलेशन वह कौन रेगुलेटर करेगा ट्राइब करता है नेक्स्ट की बात करें भार के दूर सच्चा नियामत प्रावधि चल यह पता हिए कौन है आरेस तर्मा डॉक्टर आरेस तर्मा वीडियो बागेला बदल गए खूटिया है क्या आरेस तर्मा खूटिया है भई खूटिया है ना एक आड़ को अ बैल पीडियो बखेला वच्चक्र कोण है पीडियो वगेला, कों है ये, तो पहले रामस सवक्श, थखुच स्थाको में पीडियो बखेला है तो ट्राइक किisst भिबाग करें कौन है यह बदल गए इप अभी कौन है पीडियो बखेला है ना आगे देख भारतिय मूल के भारतिय रिजर्बाइंग के पहले गवर्णर कौन थे ओस्वान स्मित सिराज गुपाला चारी एलके जहा सीडी देश्मुक सवाल नुमर सोला हाँ स्वास खुटिया इर्डा हैधराबाद भारतिय मूल के भारतिय रिजर्बाइंग के पहले गवर्णर की बात करें सिर्डी देश्मुक यानि भारतिय मूल के भारतिय रिजर्बाइंग के पहले गवर्णर कौन है सिर्डी देश्मुक जब कि ऑस्मन स्मित की बात करें त पहले भारते मुली के गवर्णर सिंडिरेश्बूख जबकि पहले गवर्णर ऑस्वें स्मिथ जो एक अंग्रेश थे निफ्ट के बाते उनिस्ट में महात्मा कांदेरें हिम्रीकित में से किस बैंक का उध्वाटन किया था यह पिछले बार भी पढ़ाया था मैंने बताए क् यह पिछले बार में पढ़ाया था याद होगा आपको किस बैंक का उध्वाटन किया था जुनियन बैंक ऑफ इंडिया जबकि जब 1905 में स्वदेशी आंदूलन की सुरुआत होती है तो स्वदेशी आंदूलन के तहत ही इंडियर बैंक के अस्थापना की जाती है अगर नारा नॉम्बर 2019 को पंजिक्रिप किया गया था और इसका उध्वाटन महातमांधनी किया था कहां पे मुंबई में ठीक है नेक्स्ट सेवी के वर्तमान अध्यज को ने कूई दा करेंट चेयर्मेंट अब दा सेवी सर अब बिहार से हैं हाई मैं जार्खन से भी बिहार से था तो पंद्रह नॉम्बर 2020 को जार्खन डर्लक हो गया थे जार्खन से भी के वर्तमान अध्यज की बात करें आजे त्यागी अठारा बही नेक्से एक्से एक्स्टेजिन पर मिला था इंडिय कारेकाल को किस संगत्षां को तीन बार नोबेल सांदेव पुसकार से समानित किया गया है इंटरनेशनल कमिटी ऑफ दरेड़ क्रॉस एमनेश्ट इंटरनेशनल ट्रांसपारेंसिंटरनेशनल या इसदाटें नेसन समयनो सवाल नुमर नाइंटीन तो किसे मिला है रेड़ क्रॉस के अंतराश्टे समीति को तीन बार समानित किया गया है कब-कब 1917 में यह जरूर याद रखना उनिस्तों चवाली सो तीरी सफ हो सकता ऐसे पूछे कि लास्ट ली कब समानित किया गया उनिस्तों त्रेसर पहली बार उनिस्तों सत्राइब ठीक है कि सवाल वही है और सब्सक्राइब मतो ना है मुरक्व है तो तेरा सु चैथि इसवी में मुरक्व निवासि कि अब आए हमारे हमारे साह में पता ना कौन से नसरे में था यह समझे निया प्श्राइब जवाब पूछ और है अब बताओ क्या जवाब दोगी कि नोरा फतेहिक किस देश की है मुरक्व की है यहीं पूछ लेता हो तुम्हें हाँ सही कह रहे हो सही कह रहे हो भाई या सवाल देखो इंगलीज में देखो इंधि छोड़ दो इंधि छोड़ दो इंग्लिश ने में क्या कहा कि किस आफ्रिकन कंट्री आफ्रिकन यूनियन का मेंबर नहीं है तुम रख वो मेंबर नहीं है आरे बस समाझ में यह देखो किलर है भई इंग्लिश देखो इंग्लिश दबगे सी छोड़ दो कि अब सब्सक्राइब नहीं है तो 9 सितंबर 1999 के लिबिया के स्तिर्टे में एक घोषना की गई थी अफ्रिकन यूनियन ठीक है और अफ्रिकी संग एक महादेपिय संग है जिसमें 55 देश तो अफ्रिका महादेश में कितने देश है 55 देश सामिल है ठीक है कि अब आज आते हैं इस आज कारी तोर पर 2002 में अफ्रिकी एक ता संगठन के उत्राइब करूप में लॉंच किया गया था मुख्याले अदिस अब आवा इथोपिया अब आपते स्टेश लेंश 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 लेंट गवर्नर यानि राज विधान मंदल और राजपाल से कुछ सवाल देखते हैं ना आईए ज़रा तवाल नमबर वन आर्टिकल 173 अप्टा इंडियन कोंस्टिशूशन वालिफिकेशन पूर्दा मेंबर्सीव प्टा सवाल नमबर एक्कीस क्या होगा बताइए सवाल नमबर एक्कीस में अजिए सवाल था जब राज विधान मंदल की बात करता है तो राज सरकार के अंतर के तुब बात करेगा कि जब कि यह क्या डिपी एश्पी 36 से क्यावन की बात करता है पार्ट पूर में जो कहां आयरलैंड से लिया गया और भारते नागरों के लिए मूल अधिकार की बात करें संडमेंडला इस यह युए से लिया गया ही जो पार्ट प्रेरी बेचार चकी गई है बारा से पैथिस और यूंजिन गवर्णमेंट ये पार्ट फाइव ये पार्ट शिक्स ये पार्ट तो समिधान के भाट सिक्स के तहत अनुछे देखो तिहत्तर राज सरकार या मसिनरी के विशें से संबंदित है यहां देखना अगे देखो नेक्स इसमें राज विधान मंडल की सदस्टा के लिए जो योगिता होनी चाहिए वह है तो आपको पता है राज विधान मंडल में दो हाउसेज है रास सवा के लिए 30 साल लुक सस्थ और विधान सभा के लिए 25 साल कम से का मेज होनी चाहिए तो विधान के 211 के ताहतु विधाइका में चर्चा पर प्रतिमत लगाया गया यह किसका इंतरगा ताहिगा डिपीएश्पीज यूनिन गवर्मेंट फंडामेंटल राइट्स यह स्टेट गवर्मेंट सवाल नबर बाइस जल्दे क्या मेरी आवाज आ रही है कि साउंड के लिए कोई इसू तो नहीं है यहां भी क्या होगा राज सरकार की क्या होगा राज सरकार के अंतरगाद देखने को मिलेगी तो अनुछे 211 समिनान के भाग 6 में संबंदी थे राज विधान सभा के सरस्थों के अधिक्तम निधारे संख्या क्या है देखो एक बच्चा है उसी को केवल साउंड का प्रोब्लम है भाई ठेपी लगायो कानुए प्लीज निकाल दो राज विधान सभा के सरस्थों की बात करें तो अधिक्तम 500 तारसो तीन है कहां यूपी में मिनीमम स्टार्ट हो चकता है जो अंधरा प्रदेश में है लेकिन अपवाद गोवा चालिस सिक्यम तो बत्तिस पोड़ो चेरी यहां भी तीस यह अपवाद है यह अपवाद है यह अधक्ता बिल्कुल ठीक है नेक्स्ट तो अनुश्य जो सकता विधान सभाओं की रशना की बात करता है किसी विधान सभा में अधिक्ता पांसों सदस्थ हो सकते हैं जबकि व एक्सेस्टन अपवाद कहां नहीं है ना कि नेक्स्ट वच्छे किस राज्य विधान सवाबें सवाल नमर 24 देख्या आसान सवाथ कि अच्छा कांद के सामें डीजे लगा दे तो भाई अभी तो देखां अपने उत्तरपंडिस चार्टोप्तीन महराष्ट्रा 208 ती महराष्ट्रा 208 ती अब बताओ पाश्यम मंगाल में कितने हैं पाश्यम मंगाल में कितने जल्दे जडिल्य वधान सभा में सटश्यम मंगाल में कितने हैं नक्ष्ट्र दिल्ले विधान सवा में सटश्यम म्हिसंगतनी हैं अश्टी हे बग्वान अश्टी लोग सभाएं Hyo अस्टी लोग सभा एक अत्रिस राजिस दभा ओर esse हम्टर्ड विधान विष्वर में persistence मेचान परिशन इंटान जुके शंथाम दिल में कितने सत्तर और सात जोगसफ़ और सत ज inputs सात जोग सफ़ा मपरिशफे और स्मिल्कूट टीं राज सब्सक्राइब धारतिश्स्साम्ताम में एममैलों कातDY हों ङी मेंुल्पोर्म कितने लोगों को पता हैं अ कि 70 70 70 चलिए ये से क्या होगा आए भारते समिधान में अमेने का पूंडुक के बाद में विधान सबस्पार से तो विदान सभा की सदसाथ MLE जो हम परते चूनते हैं एक विदान परिशाथ में MLC होता है तो लिजिलेटिव कॉंसिल में मेंबर अफ लिजिलेटिव कॉंसिल लाट मिंस MLC बोलते हैं जो विदान परिशाथ में सदस्त स्सक्राइब तो MLC विदान परिशाथ का मेंबर और MLE विदान सभा का मेंबर न, विया रखनी है जम्मु और कर्श्मि विदान्वा का कारिकल कितना होग अब थे साल पांसाल चार सब सास्थ है साथ kita है जल्दी कि दोयुद्र की जम्मू और कशंवहां स्वार कारेकाल कीद पाट में बस्ते जब नहीं कि आ इसका पनगी उस साल और मजएं की बात ए depreci तो यहां岂पर विद्हान परिशट्ण भी था अब सुचो विधान परिशाद का भी कारेकाल जो मेंबर सुने जाते हैं छह साल क्योंकि तो अपर हाउस से कभी डिजॉल होगा नहीं सदस्य का कारेकाल शह साल था और विधान सभा की कारेकाल भी शह साल था लिगन वरतमान समय में यह पांस साल हो गया कैसे कि 31 किसी राज के विधान सभा में किसी पार्टे को पुन भाहमत प्राप्व नहीं है तो राजपल किसके दवारा कारे करेगा दा एडवाइस और फॉरमर चेफ मिनिस्टर देवाइस और प्राम निस्टर दा प्रेस्टेंट ऑप इंडिया हीच ओन डिस क्रिएशन सवाल नमर प्राप्थाइस जल्दी तो अपने विवेक द्वारा कोई मतलब नहीं है अरे प्रेसिडेंट क्यों होगा क्यों प्रेसिडेंट होगा राश्चिपाल अपने विवेका नुसार कारे करता क्या कहा है गया अगर किसी राधी के मिधा सबहा में पुण बहुंत प्राप्थ नहीं तो राजपदी को कहेगा कि किसी के पास और नहीं है तो क्या क्या करता जाए तो बोला जाए तो पर मॉछला और क्या तो शपल एसे फारिश करें ना जा तक ना मिलकूल ठीक है अच्छा बताओ क्या प्रॉब्लम हुए समझने में से इसे समझने में कहां दिकत्त हो इस सवाल को जर्डर आप मुझे बता दिजिए कहां समझने में प्रॉब्लम हुए सवाल और अगर नहीं समझ बार है तो फुरी मुझे बताओ ना मुख मंत्र के निर्टी में जब कोई भी पार्टी विधांसवा चुनाक बात पुन बहुमत राप नहीं करती है तो राजिपाल एक सिस्थिर सरकारे गठन का पता लगाने के लिए अपने विविक से जाए ठीक है कि आप कोई सरकार ना बना पाएगा चाहिए पक्स या भी पक्स से तब वो राश्पती को लिग कर देंगे कि आप 356 लगा देगे तब आएगी बात है थिक है किस राज में विधान परिश्थ है पिच्वता फॉल्म इस्टेट हैजर इस्टेटर कॉन से मद्रपर्देश तामिलाडू केरल अंद्रपर्देश सवाल मरून अप्तिस छेक्षिक ज्ञेद नहीं होता अर्व अस्विन कुमार आप तो रेल मंत्र हें आपको क्या जरूत त्यार करने की तो क्या हो बह действies? नहीं कि इन थे प्रफुत बात करता हूँ आप कहते व्यों सारा आप बहुत बोलते हो क्या करें जी एस का मास्टर ने जी एस का टीचर ने बोलना ही पड़ेगा मतलब क्या करनाटक यूपी महराष्ट्रा बिहार अंद्रपरदिश तेलंगाना यानि च्छै राज्यों में विधान परिशद है आर्टिकल वन दिखे नाइन से हम विधान परिशद बना सकते हैं किस अनुच्छेद के तहात विधान परिशद रागठन या उसे समाफ्त किया जापता है ओ माइगाट बोनस है यह ना बोनस आदे एक एक सोनत्तर एक स्वार्थर चे विधान मंदल यह विधान सव्बा और यह विधान परिशद ना तक तू भी कंटीनूड भागना मत अभी और अब磨 इस कोर बताओ कि दस न क्तने हो डसł पॉलिति में ईसे कितने सही किये हो tätग कि दस पॉलिति में से कितने damn सही किये हो है कि दस पॉलिटी में इसे कितने सही किया होगी कि दस पॉलिटी में कितने सही किया जरा बताइएगा कि दस में दस अच्छा क्या बात है वई कि दस में आठ क्या बात है क्या बात सुन्दर अब दस सवाल हम देखते हैं कि वाइसरा और गवर्नेंजनरल यह पढ़ा चुके है मौड़ा नहीं आवे कई बात आईए देखें सवाल नंबर वन लॉट्स टैंप्सपोर्ट यह कारकाल की दारां एश्वी सीना किस राजजगे राजज गवर्नर गरूपे न्यूप किया गया था मदरास के करता बिहार बंबई सवाल मरेकतिस मत पूछो सर पिलिज क्यों क्यों ना पूछें करूना जी क्यों ना पूछें बताइए अरे पुष्पेंद्र भाई आज पढ़ाया है स्टैटिंजी के का देड़ बजे लॉट्ट चैंपोर्ट के कारकाल की दारान एश्वी सीना को किस राजज बिहार किसके लिए बिहार के लिए हैं सतंद्र परसाज सीना कौन गलप है स्वाराज पाटिया गथन लॉड्ड र कारकाल की गई उनिसों सत्रा में एनी बेसेंट और हो द्वारे होंगरू लिए स्थापना स्थापना स्था अनौन सुरू किया गया सर जॉन लॉरेंस पंजाद को दार करता कि रूपए जाने जाते हैं सवाल नमर 32 बताइए क्यों सवाल नमर 32 जो झोला कि पॉनहैं एंडिया एगल ट सब्सक्राइब लिग और एडिया होंड्या होंडिया होंड्या होंड्य नियुक्या क्या गलत फेर जब्लेंग कि इनकारेक्ट सवाल नमर 33 जल्दे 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 कौन गरत है वर्लिंग्डन देख लो तो पहला काकवरी ट्रेंड आ गए थी नौ अग्राश्च तो पचेश को नहरू समिधान लौड इर्विन यानि क्या करता है उन्हीं सौठाथाथ नहरू रिपोर्ट नहरू रिपोर्ट ठीक है आज बात है समझ में और सी यार फॉर्मूला उन्हीं सो पैतालिस तो बताइए दूसरे गोल में सम्मेलन की समय वाइसतरा कौन थे जल्दी कि दूसरे गोल में सम्मेलन के वाइसतर में वाइसतर आए अभी तक किसी का जवाब निया है इर्विन ना या तक ना ब्रिटिश भारत के दवरान गवर्नेस जनरल काराले किस्वर्ष बनाया गया था सवाल में चौतिक इन इंविच इंडियर दा आफिस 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 तो ब्रिटिश भारत के दवरान गवर्नेस जनरल के कारी कार्याले 1773 के डिया था अगर पुष्था भारत का वाइस तरहा है तो अठासर ताव हर्ण जनरल तो इंडियर ना ब्रिटिश भारत कुछा गलतिय मत कर तो तो 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट ने बंगाल के गवर्नेर जन्दल को नामित किया उनकी सहाइता के लिए चार सरस्थियों को एक कारे-कारी परिशत बना इसी से सुप्रिम कोड बना पहली बार कहां पे तो कलकत्ता में जिसमें एलिजा इंपे हें कों थे जिप ढब बंगाल के पहले कोर न कोमने रिज्रिक वर्ट कंवालाइश तर जाउन स्तूर तो वानमल प fijंथिस तो तो इस τोक्रम बाट करूब बंगाल के पहले गवर्ने番ति ऐस धो कि निले बंगल के पहले concerned shaped था कि रिम्रेंब कि बंगाल के पहले गवर्नर की बात करते तुद्धा रेवर्टिंग एक्ट जून 773 में ब्रिटिस हंसर में पार्डित किया गया और खोर्ट विलियम के लिए चार पारसदों के साथ गवर्नेंट जनरल की नियुक्ति की गई किसे भारत में सिविल सेवाओं के पिता की रूपे जाना जाता है सवाल नमर्च 36 पताईए भारत में सिविल सेवाओं के पिता लॉड कॉर्ण वालिस वहन है लॉड कॉर्ण वालिस है ना कि तो वार्रन हैस्टिंग ने सिविल सेवा कि निव रखी भारत लाड कारणवालिश ते से सुधार रख किया है अब दिकू समझना अगर सवाल वंता है ऑघार्णवालिश ने सिविल सेवा की निव किसने रखी वारान सवाल पूछे कि भारत में किसने निव रखी वारन हैस्टिंग से लेकिन करणवालिस ने से सुधार अधुनी की करण किया है इसे लिए को भारत में नागरिक सिवा का पिता ठीक है याद रखना मिलकूल ठीक है उनिस्सोचब्वीश से किस बिर्टिस गवर्नेंट जनल ने भारत में सारवजनी कार विभाग के अस्थापना की पी डवलूडी लॉड एलन बेरू लॉड ऑकलेंड डलहौजी आडिंग सवाल नमर 37 हाँ इस बात का चौकर्ण भी कहते हैं इसे मिलकूल चाहिए तो किस बिर्टिस गवर्नेंट जनल बचे डलहौजी ने इसने किया था डलहौजी ने पी डवलूड की अस्थापना की थी ठीक है है किसब्रेश्व गवर्नेंट जनल भारत में दास्ता को समाख करतीया लौड एलन बिरू। चाल्ज मिटकोफ लट लॉड आंकलेंद लॉड एम स्वालमर 28 हेज अटारस चवगश्वन में किस ցप्रिट्रिस ग्ववनरं जनरलने भारविके दास्ता को समाफ किय लौड एलेंबरो ने यहां तकना लौड एलेंबरो ने ॥ा भारति दास्ता देनें 17 citizenijeं इस इंडियर में के नियंग कि तव भारव पृडविके नियंगा दिया जिसने घुलामी से जुड़े कई आर्थे के लादनें लेंदें को खारिश कर दिया एलेंबरो ने इस खुलामी को सवाफ कर दिया बहुत बड़े चेंज दी भाहर के लिए भी जो बॉंबे प्रेजिडेंसी के रूप में नामित किया गया था तो ब्रिटिस गवर्नेंट जन्रल कौन से सवाल नमर 49 हिस्टिंग्स एमष्ट बेंट्रीक ऑखलेंट सवाल नमर 49 पते ही क्या होगा कि जल्दी बतातो जवाब प्याओगा लॉड्ड हिस्टिंग्स गांग बंबे परिटिंजी के रूप में नामित किया गया उस समय कौन है लॉड हैस्टिंग्स है किस गवर्नेंट जनर् खारत के अदिकारिक भांसा बनाएंगे depends on तो किस गवर्ने जर्ले के सासनकाल में अंग्रेजी को भाक को आदिकारी भासा लॉड विल्यम बेंटिक थीक है नेक्स्ट के बाद करें तो बिल्यम बेंटिक ने निशले अद्राइब कारवाई के लिए फार्श्ति और वर्ना क्यूजर भासा बनाई और अंग्रेजी भासा जल्दी बेटा अभी तो कहानी शुरू भी है अभी तो पांच मुझे क्लास है आपकी इसके बाद फिर सारे पांच मुझे एक्जामना लैसिस हैं अभी तो कहानी शुरू है जल्दी बता दो ओहो अमितरा ना कहरें थक गए हैं सर अच्छा क्लास करने का मन नहीं है तो छुटी ले लो किसने रोगा आपको अभी तो भाय किससरे थिपशे का नाम किस खेल से जुड़ा है जल्दी दो गलत दो गलत दस में आठ दस में नौ कि भाय किससरे थिपशे का नाम किस खेल से जुड़ा है सतरंज चेस किससे सतरंज चेस तो भाय सिर्थिपशे शतरंज खेलानी है जिन्होंने वूमन इंटरनेशनल मास्टर की उपाधी धारनी की त्यूंकि 1991 में पांच बार भारती महला चैंपियंशिप और इसका यह महला चैंपियंशिप जीदती है ठीक है बई याद रखन ने कौन सा खिलाले बैडमिंटन से संबंदित रही है सवाल नमबर 42 बते यह क्या होगा देख लेना दस कोशन है इवेंट से स्पोर्ट्स एंड इवेंट कितने सही करते हैं तो कौन नरेश कुमार बैडमिंटन से संबंदित रही है जबकि सैयद मोधी दिपुगोस नंदुनाटेकर तब बैडमिंटन खिला ली तो भाई नरेश कुमार क्या है एक टेनिस खिला जो पंजाब जिनका संबंद पंजाब जिनका संबंद पंजाब से है ना तो हमने बैडमिंटन पूछा क्या निकल कर आया टेनिस लिए था ना देखें नेक्स्ट की बात जोती रंधावा किस खेल से संबंदित थे स्नूकर टेबल टेनिस गोल्प ऑकी कुर्षण नवर 43 च जल्दी है तो जो जोती रंधावा की बात करें माइडियर गोल्प से संबंद है किसे हैं गोल्प से किसे भई गोल्प से जोती दर सिंद्र रंधावा एक भारती पेस्टिवर गोल्पर है जहां उन्होंने 1998 और 2009 के बीच आठ बार जीत दर्ज की है कितने बार आठ बार जी किरकेट से संबंद है नहीं है सवाल नमर 44 बताइए बहारत में खेल गोल्प गोल्प क्या होगा संतोष ट्रॉपी किस से फुड़ बॉल जब कि दिलिप्र ट्रॉपे सेद मुस्ताकली ट्रॉपि यह सब किसे हैं किरकेट से हैं सेद मुस्ताक ओ माई गॉड ओ माई गॉड वहाग गलती सेद मुस्ताक तो यह किर्केट्स हैं संतोज ट्रॉपिक पुडबॉल नहीं क्योंग भारत में आएजी तोनेवाले पुडबॉल टूनामेंट है इसके असापना 1941 में कि कई तो करने नेक्स वांबव 1 पर strang आएग फिफा सरुष्टेष किरारी बच्चे दोज़ज़ार उनश काพरूसद्र किसे मिलाद कि निवोर्ड मेसी डोनाल्डो लुका happening सवारた चंट कि व आप कि कि एल मेस्टी सेयद मुश्टागली ट्रॉफी याद होगा जडवजवाली क्लास में कराया है तर मिलाडू जीता था न बड़ोदा कोहरा के तो 2019 का पुरुषकार किसे लियूनेल मेस्टी ने छट्थी भार वेश्टे रेकॉड फीपा सरस्रेश खिला दें 2019 से खिदाब जीत हैं बिलियर्ज फुटबॉल होकी गोल्फ सवाल मच्छी आलिश गोल्फ किससे हैं गोल्फ से हैं तो अर्जून से अटवाल बच्चे एक भारतिये पेश्चवर गोल्फ पर हैं ठीके हैं कौन फर्मूला बें से संबंदित हैं विच अप्ता फॉलमी इस वेटे टो इंड वान रेस्टिं से कहों समंद्रित है जल्दीक फॉर्मुला बन शे कॉन समंदित है नारायन च Greg से ऑर्में पर नारायन कर्थ की तो नारायन करती कि ने नारायन चिरस can a hour भारत के पहले फॉर्मुला ब्रौ तेज़ेस्ट सावंत परतम भारती महिला है जिसे रिच्टी निशाने बादी में कुष्ती में किसंए बताइगा नराह cuts नगैं नरा आ Caiken बहूथ बुन सो तो तेस्व इस सावंत पर्तम्हारतिय महिला जिससे वेस्टег के सम्मान मिला peaceful किसमे निशानल को यह कहां कि यह महरास्ट्रा कि ए सम्हेर माराछी हैं कौन सेक्स थाइस तुमेलेती ये बच्चे बार्बोरा अस्पोता कोवा ज्यवलिंतुरो पामेला जैलीमो भारतोलन सान्या रिचर्ड्स स्प्रिंट या एतेना इसिन भायोबा पोलवाल्ट सवाल नमर उन्चास जैलीमो भारतोलन तो पामेला जैलीमो की बात करें ये कहां कि है केनिया की खिरारी जो अठारा साल के उमर में बीजिंग में दोजाराट ओलम्पिक में आठस्व मीटर में स्वन पतर जीता था और आज तोक्यो ओलंपिक कि चुरुआत हो गई और 18 साल के उम्र में और हम लोग 18 साल में इंटर दिया कॉंसा इस्ट्रिम लें साइंस में सब्सक्षा सवाल नमर पचास तो कौन सुमेलित नहीं वही इस प्रिंटर रही है इस नहीं है आओ देखें जरा मिलका सिंग जीन की है जो अभी हाली में कुरूना से भागवान को प्यारे हो गए दा फ्लाइंग सिक के नाम से भी जाने जाते हैं और भारतिय पुर्व ट्रैक एंड फिल्ड स्प्रिंटर हैं जिसे भारतिय से नहीं सिवा करते हैं खेल में लाया गया था जादकना थिक है तो वही दस स्वाल से स्पोर्ट से खेल से अब बताओ दस में से दस कितने सही किए खेल से संबंधित दस सवाल में कितने सही किए आये जारा साइंड़ नम और एंडिमेल इंप्लांट देखें रिशस बंदर का वयाई नाम क्या है सवाल में रिक्यावन वाड़िजा साइंडवी नमप रिशस मंकी मकाका मूलत ऐसीनो स्वानिक्स जूपेड गजिला बैनेटी ग्रस्थ लिकोग गेरिनस सवाल में रिक्यावन मकाका रिशस मंकी आरेश फैक्टर जिसके अधार पे प्लस और माइनस जो हमारा प्लेट कहें पोजिटिव और नेगेटिव ना आगे लिए तो यह आपके सामने इस उसका पूछा और दे क्योंकि आज एकजां में रेल्वे वाले पेपर ने उसका पूछा है यानि मोर है स्टैंटर जो मोर है उसके बारे पूछा है क्रांटर के बारे पूछा यह जा नाम क्या त्सकंच concept जो ब्लैक बत कर है पावर क्रिस्टेटर्स और गाविलिस गैंगो टीकर्स तो अगर मैं बात कुरूं ब्लैक बग की तो एंटिलो पर पावर क्रिस्टेटर्स बच्चे पीकॉक मोर यह पूछा है आज आज यह पूछा है या तक ना पावर क्रिस्टेटर्स किसका मयूर, मूर और बोसल आपस ट्रागों मेनस नहीं लगाए और फिर घड़ियान या कैविल आखे देखो नेक्स्ट हाउस लिजाट का वईयानी नाम क्या है घरेलू सिर्फ किली जो है हाउस लिजाट का वईयानी नाम हाउस लिजाट का वईयानी नाम क्या है अराम चपड़के जवाब देदो तो हाउस लिजाट का वईयानी नाम की बात करें प्ले भी भी रिडिस प्ले भी रिडिस यहां तक न साइन्टेफिक नेम से एक सवाल जरूर आएंगे क्या आप एससी के तैयारी करो स्टेट लेवल एक्जाम की तैयारी करो या फिर आप रेल्वे की तैयारी करो गुरूब्डी की तैयारी करो सीवीडी टू की तैयारी करो रट्टा मारना पड़ेगा दूसरा कोई आप्सन नहीं है रट्टा मारना पड़ेगा तो बूबो वर्धिनिय सिंग वाला उल्लू और बूबो बूबो जो होगा यह क्या है यह उल्लू है यह उल्लू है आउल है यह जा तक ना बिल्कुल ठीक है नेक्स्ट की बात करेंगे आउस स्पारो का घ्राइश को बत्याइं नाम की बात करें पेसर डोमेस्टिकस पतां पर याद कौन करेगा करूना तो आत्याद मत कीजिए नव अगर आपके भाई हैं तब उन्हें बोल सकते हैं याद करके हमें बता देना अगर आपके मानले कि घर में मां हैं पपा हैं बाही है बहन है तो उनको याद करवाई आप क्यों याद करेंगी सब करेंगी क्या तो बुल बुल मुले पास कैफ़र यूडू नो मिसिस कोयल और कुलंबा लिविया कभूतर याद के सामने आपको याद करेंगी तब कुछ आप करेंगी और घरवल कौन करेगा कि इन कोवरे का वह जाएंगी नाव हाइटो फिनाइने पाइथन मोलूरस पाइटास मिकोसा और सवाल नुमर पच्पन सवाल नुमर पच्पन सवाल नुमर पच्पन देखो तो ओफियोप्टाइगर्स थन्ना यह किंग कोबरा किंग कोबरा है तो हाइट्रो फाइना पच्पन सब्सक्राइगर्स पाइथन मोलूरस थार्ति अजगर्स और धामन यह रेट अश्नक की बात करें तो आप यह देख सकते हैं ठीक है नेक्स्ट कट खोडवा का बयानी नाम साइंट भी नेवा फूड कीपर कट खोडवा का बयानी नाम कि वी चिपर का बगॉड की बात करें तो भीजर लेविश मिलानरेबस ले भीशन हन्हाँ क्वा आजा नाजा इंडियन कोब्रा है कि तो आपके सामने सितोफागा निग्रेशाज के बाद करने ब्लैक फ्रोट ग्रेगेवलर कट पूडवा तूंडरा हंस और आपके सामनी स्पैरो ना इगल का वह याई नम सांडबी नम पेगल देखो यार इसाब रट्टा मारना पड़ेगा इसाब रट्रना पड़ेगा तभी यह सब याद र इगल का वह यहीं नाम की बात करें तो एक्विला क्राइस्टोटस एक्विला क्राइस्टोटस आपके सामनी यह पूरा पूरा एक्स्प्रेडेशन देख लेना भाई यह कैसे याद होगा त्वीटी जी देखो यह एक दिर में याद नहीं आप जहां पढ़ाई करती है पर टेखें जीवों का नामकरण वयानिक पद में किस लुख फे जामते हैं यह फिर कोण ही नामकरण दिुपदीय नाम करण यह थो आक ऊफोर पहल нов अंठावन कि दुपदी नमưởng कि वे इस नम से है विद्व फदिये नामकरन के कैसा प्षिटूला किसका वयाई नाम है कैसा प्षिटूला को वयाई नाम की बात करें अमलतास किसका है अमलतास है ना कि दुपदिये नामकरन को ध्यारम रखते हुए वह यह नाम के दरकत क्या देखनेंगे मिलता है जीनस और क्लास, जीनस और किंग्डम, जीनस और स्पेसेस, जीनस और फाइलम, सवाल नंबर साथ क्या होगा, वंस और परजा, यहां, वंस और परजा, भाई यह था अलग-अलग टॉपिक से दस दस सवाल जो आप फ्राइड़े को उम्मीद करते हैं, अगर सेसन अच्छा लगा होगा तो लाइक ठोक के जाना, अभी पांच बजे क्लास से आपकी पाइपीम पे, एसेस्टी में यह आदे घंदी क्लास होगी, और फिर साड़े पांच बजे एक्जाम अलाइसे से, तो एक्जाम अलाइसे से मिस मत करना, जाना जरूर, ठीक है, तहाँ वाइफ़ा शड़ी पे, वाकर सेसन अच्छा लगा होगा तो लाइक ठोक के जाना, इसके अलावे आप हमारे करते हो, तो दो साल में 12 महीने फुरी हैं, और एक साल में 6 महीने फुरी है, जब क्या देखते हो, प्राइस क्या है, बिल्कुल जवर्दा सरीकिस हाइफ हो जाते हैं, ठीक है, और अर्वे एंटी पीसे गुरूप डे, आप यहां भी जवाइन कर सकते हो, हमारे साथ कम से कम पार्टिस्पेट जरू करिएगा, कोड डालना, बीए बीए बन जरो, बावा टेन बई, सेसन अच्छा लगाओ तो लाइक ठोक के जाना, ठीक है, तो मिलते हैं, साम को पांच बजे, इसे स्ट्री वाले क्लास में, जहांच मॉक दिस्ट है, तब तक के लिए सुक्र